इसके पहले हम लोगों ने फर्स्ट पेज को पढ़ लिया था, जहाँ से पर्यावरण का सबसे महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तरी हो सकती थी। अब उसके आगे हम लोग पढ़ेंगे और इसे आप नोट करते चलिएगा, ये सबसे महत्वपूर्ण है। मैंने अगर आप पर्यावरण में तीस में तीस लाना चाहते हैं तो इस वीडियोज़ को पूरा लास्ट तक देखिएगा और आपको बेहतर लगे तो अपने सभी साथियों को जरूर शेयर करिएगा। ये नोट्स आपको पीडीएफ फॉर्मेट में और इमेज में दोनों में हमारे टेलीग्राम पे मिल जाएंगे। आगे चलते हैं, पढ़ते हैं हम लोग। प्रकाश संश्लेषण के दौरान पौधों के लिए आवश्यक तत्व, जब पौधे प्रकाश संश्लेषण करते हैं उस समय क्या-क्या आवश्यक तत्व होते हैं उनके बारे में आइए हम लोग देखते हैं। देखिए, सबसे पहले सूर्य का प्रकाश, मानिए हरे पेड़ पौधे सूर्य की उपस्थिति में अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। उसके लिए क्लोरोफ-, क्लो-, क्लोरोफिल, जल, H two O, C O two, माने हरे पेड़ पौधे वायुमंडल से, हरे पेड़ पौधे सूर्य की उपस्थिति में वायुमंडल से, कार्बन डाइऑक्साइड जमीन से, जल माने एच टू ओ तथा पत्तियों से पर्णहरित या क्लोरोफिल के सहायता से अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। इस प्रक्रिया को प्रकाश संश्लेषण कहते हैं। फिर हम आगे देखते हैं कि नीचे six C O two plus twelve H two O light, ठीक, फिर नीचे क्लोरोफिल, उसके बाद क्या मिलता है glucose, C six H twelve O six glucose, मतलब किसी फॉर्म मिल सकते हैं। फिर सिक्स एच टू ओ, फिर सिक्स ओ टू ऑक्सीजन, मतलब हम ये देखते हैं इसके बाद पेड़ पौधे में क्या क्या देते हैं, ग्लूकोज देते हैं, पानी देते हैं और ऑक्सीजन हमें देते हैं। इस प्रकार हरे पेड़ पौधे क्या करते हैं, हमें ऑक्सीजन प्रदान करते हैं कार्बन डाइऑक्साइड स्वयं अवशोषित करके, कब, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के द्वारा। चलिए आगे बढ़ते हैं। ऊर्जा का सबसे बड़ा स्रोत क्या है? पूरे पृथ्वी पे ऊर्जा का सबसे बड़ा स्रोत क्या है? सूर्य है। ये सभी प्रश्न आपके परीक्षा में पूछे जा चुके हैं, महत्वपूर्ण है, उन्हीं प्रश्नों की हम आपको व्याख्या कर रहे हैं और इसे आप एक बार देख लीजिएगा, नोट कर लीजिएगा तथा बेहतर लगे तो अपने सभी साथियों को शेयर जरूर कर दीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। आगे हम लोग को जो पढ़ना है वो ये पढ़ना है कि ऊर्जा का जो प्रमुख स्रोत था सूर्य था, हमने बता दिया। सूर्य क्या है इसका जवाब दीजिएगा। तारा है, ग्रह है, उपग्रह है, उल्कापिंड है, इसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग। टमाटर का रंग लाल होता है, टमाटर का रंग लाल होता है अर्थात टमाटर लाल क्यों होता है? तो हमें जानते हैं लाइकोपिन के कारण। लाइकोपिन के कारण टमाटर कैसा होता है? लाल होता है। लाइकोपिन के कारण टमाटर कैसा होता है? लाल होता है। फिर हम आगे देखेंगे, पर्यावरण का शत्रु वृक्ष कहलाता है। पर्यावरण का शत्रु वृक्ष कहलाता है। तो जानते रहिएगा कि पर्यावरण का जो शत्रु वृक्ष होता है वह यूकेलिप्टस अर्थात सफेदा, क्या कहते हैं? यूकेलिप्टस या सफेदा को पर्यावरण का शत्रु वृक्ष कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि एक दिन में ये एक हजार लीटर लगभग जल शोष सोख लेता है। क्यों? और पर्यावरण में जल की ज़मीन के अंदर जो अंडरग्राउंड वाटर होता है उसमें जल की कमी होने लगती है, इस वजह से इसे पर्यावरण का शत्रु के नाम से जाना जाता है। ठीक, अब अगला प्रश्न हम आपके सामने है, या आपका प्रश्न दे रहे हैं कि पर्यावरण के मित्र वृक्ष किन्हें कहते हैं, उनका जवाब कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। इसके पहले वीडियो में हमने आपको पढ़ाया हुआ था। हम देखते हैं बंगाल का आतंक किसे कहते हैं। बंगाल का आतंक किसे कहते हैं? तो बंगाल का आतंक जलकुंभी को कहते हैं। किसे कहते हैं? जलकुंभी को कहते हैं। और जल का आतंक भी जलकुंभी को ही कहते हैं। माने जल का जो आतंक होता है उसे भी हम जलकुंभी को ही कहते हैं, क्योंकि जब जल में जलकुंभी की मात्रा बढ़ जाती है तो जल के अंदर महत्व उपस्थित ऑक्सीजन को खींच लेता है, जिससे जल के अंदर ऑक्सीजन कमी हो जाती है। और जब कमी हो जाती है उसका परिणाम ये होता है कि उसके जो जीव जंतु होते हैं वो मरना शुरू हो जाते हैं। इसलिए जलकुंभी को जल का आतंक कहा जाता है। अब जीवों के द्विनाम पद्धति के जनक कौन है? जीवों के द्विनाम पद्धति के जनक कौन है? तो लीनियस है। लीनियस क्या है? जीवों के द्विनाम पद्धति के जनक हैं। फिर हम देखते हैं कुछ प्रमुख पुस्तकों के बारे में देख लेते हैं। यहाँ से आपके परीक्षा में प्रश्न पूछे जा सकते हैं, क्योंकि हम पर्यावरण स्पेशल पढ़ रहे हैं और यह पर्यावरण स्पेशल आप भारत की किसी भर्ती परीक्षा में दीजिएगा तो वह सबके लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है, जहाँ से प्रश्न ये आ सकते हैं। यह अभी तक की सबसे बेहतर नोट्स में से एक है। बहुत सारे नोट्स को पढ़ा होगा, बहुत सारे वीडियो लेक्चर को देखा होगा, लेकिन यहाँ पे जो मैं आपको पूरी सीरीज दे रहा हूँ ये सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इसे स्वयं भी देखिएगा, यदि बेहतर लगे तो शेयर जरूर कर दीजिएगा। और ऑनलाइन क्लास और नोट्स के लिए ऊपर दिए गए नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं, तथा साथ ही साथ इसकी पीडीएफ के लिए टेलीग्राम ऐप इंस्टॉल करिएगा, सर्च करिएगा दुर्गेश सर बिना स्पेस दिए, E-Learning With Durgesh सर जुड़ेगा, वहाँ पे आपको सभी वीडियोज लेक्चर और आपको सभी नोट्स उपलब्ध हो जाएंगे। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग। और Facebook page E-Learning With Durgesh है। हम यहाँ पे देखते हैं कि origin of species, origin of species Charles Darwin कौन है? चार्ल्स डार्विन है। फिर आगे देखते हैं origin of life A I Oparin है। फिर हम देखते हैं फिलोसॉफी ऑफ जूलॉजी कौन है? लैमार्क है। तो यहाँ पे तीन महत्वपूर्ण ये पुस्तकें हैं, उनके पुस्तकों को लेखक के नाम है। आप इसे स्क्रीनशॉट कर लीजिएगा, ये आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। फिर हम आगे बढ़ते हैं। आगे हम देखते हैं कुछ महत्वपूर्ण सिद्धांत के बारे में। किसके बारे में? आ, कुछ महत्वपूर्ण सिद्धांत के बारे में पढ़ लेते हैं। अगर कुछ महत्वपूर्ण सिद्धांत के बारे में देखना चाहें तो यहाँ पे है जैसे लैमार्कवाद, किसका है? लैमार्क का है। किसका है? लैमार्कवाद सिद्धांत लैमार्क का है। फिर हमें जानते हैं डार्विनवाद, चार्ल्स डार्विन का है। डार्विनवाद किसका है? चार्ल्स डार्विन का है। फिर हम आगे देखते हैं नव डार्विनवाद, ये किसका है? जूलियन हक्सले का है, जूलियन हक्सले का है। फिर हम जानते हैं उत्परिवर्तनवाद, ह्यूगो डी ब्रीज का, ह्यूगो डी ब्रीज का कौन सा है? उत्परिवर्तनवाद है। इसकी स्क्रीनशॉट आप रख लीजिए, ये आपके परीक्षा के लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। ठीक, और ऑनलाइन क्लास के लिए यहाँ पे नंबर दिया गया, आप देख सकते हैं, इस नंबर पे ऑनलाइन क्लास के लिए आप कर सकते हैं। यहाँ से नोट्स भी आपको उपलब्ध है, प्रैक्टिस सेट, गेस्ट पेपर, सभी चीज़ें उपलब्ध हैं जो आपको ऑनलाइन ऑफलाइन आपके घर तक स्पीड पोस्ट के माध्यम से पहुँचा दी जाएंगी। आगे हम देखते हैं कि पारिस्थितिकी तंत्र का संरक्षण कहलाता है। पारिस्थितिकी तंत्र का संरक्षण कहलाता है। पारिस्थितिकी तंत्र का संरक्षण कौन कहलाता है? आप इसका जवाब जरूर दीजिएगा। साथ ही साथ पारिस्थितिकी तंत्र का जनक कौन कहलाता है, उसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। पारिस्थितिकी तंत्र का जो संरक्षण है अपस्थानीय संरक्षण है, इसके बारे में आगे हम लोग पढ़ेंगे। अपस्थानीय संरक्षण क्या कहलाता है आगे हम लोग वीडियो में देखेंगे, क्योंकि अभी तो ढेर सारी वीडियो हम लोग को देखनी है। आगे देखते हैं स्वपारिस्थितिकी किसे कहते हैं। स्वपारिस्थितिकी क्या है? इसमें जीवों के इकाई का अध्ययन करते हैं। इसमें क्या करते हैं? जीवों के इकाई का अध्ययन करते हैं, इसे हम क्या कहते हैं? स्वपारिस्थितिकी कहा जाता है। फिर आगे देखते हैं हम लोग, एक सेकंड, हाँ, अब हम देखते हैं समपारिस्थितिकी क्या होती है। समपारिस्थितिकी क्या होती है? इसमें जीवों के समूह का अध्ययन किया जाता है। ठीक, समपारिस्थितिकी में जीवों के समूह का अध्ययन किया जाता है, जबकि स्वपारिस्थितिकी में जीवों की इकाई का अध्ययन किया जाता है। ठीक, कॉन्सेप्ट क्लियर। चलिए इसके बाद जो हम लोग पढ़ने जा रहे हैं वह ज़्यादा महत्वपूर्ण है, एक बार इसे आप देख लीजिएगा, फिर इसी क्रम में हम लोग आगे पढ़ेंगे। अगला टॉपिक जो हमारा है वो जैव विविधता है। क्या है? जैव विविधता। इस वीडियो को आप सभी साथियों को अपने शेयर कर दीजिएगा तथा हमारे Facebook page E-Learning With Durgesh, Telegram और हमारा application E-Learning with Durgesh install कर सकते हैं। और आगे बढ़ते हैं हम लोग, जैव विविधता, बायोडाइवर्सिटी। आगे देखते हैं हम लोग बायोडाइवर्सिटी क्या है। तो जो बायोडाइवर्सिटी है, जैव विविधता है, किसी प्राकृतिक प्रदेश में जीवों में पाई जाने वाली जो विविधता होती है उसे क्या कहते हैं? जैव विविधता कहते हैं। उसे क्या कहा जाता है? जैव विविधता कहते हैं। क्या कहते हैं? जैव विविधता कहते हैं। फिर हम आगे देखते हैं कि जैव विविधता के लिए कुछ आवश्यक शर्त हैं। जैव विविधता क्या है? कुछ आवश्यक शर्त हैं। आइए उन शर्तों के बारे में हम लोग एक एक करके चर्चा कर लेते हैं। पहला, उच्च तापमान। क्या होना चाहिए? उच्च तापमान। दूसरा, अधिक वर्षा। पहला क्या है? उच्च तापमान। दूसरा, अधिक वर्षा। दो टॉपिक हो गई, उच्च तापमान, अधिक वर्षा। फिर हम देखेंगे उच्च तापमान सबसे ज़्यादा कहाँ होता है? हमें जानते हैं उच्च तापमान उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में होता है, मान भूमध्य रेखा के साढ़े तेईस डिग्री ऊपर, साढ़े तेईस डिग्री नीचे। लेकिन जब हम जैव विविधता की बात करेंगे तो 30 डिग्री उत्तरी अक्षांश से 30 डिग्री दक्षिणी अक्षांश, जैसे कि यहाँ पे ग्लोब पे आपको दर्शाया गया है कि 30 डिग्री माने भूमध्य रेखा से 30 डिग्री उत्तरी अक्षांश, 30 डिग्री दक्षिणी अक्षांश में उच्च तापमान प्राप्त होता है, जहाँ पे सबसे ज़्यादा जैव विविधता मिलती है। दूसरा कारण हमने देखा वर्षा। वर्षा में देखेंगे माने वह क्षेत्र जहाँ पे 200 सेमी या उससे अधिक वर्षा होती है, वहाँ पे भी सबसे ज़्यादा जैव विविधता मिलती है। इस प्रकार आपके कई परीक्षाओं में प्रश्न पूछा जा चुका है, यदि भूमध्य रेखा से ध्रुवों की तरफ बढ़ा जाए तो जैव विविधता में क्या होगा। तो जब हम जानते हैं जब भूमध्य रेखा से हम दोनों ध्रुवों की तरफ बढ़ते हैं तो लगातार जैव विविधता कम होता जाता है, क्योंकि तापमान और वर्षा की मात्रा भी कम होती जाती है। इस प्रकार भूमध्य रेखा से दोनों ध्रुवों की तरफ बढ़ने पर क्या होता है, लगातार जैव विविधता कम होती है। जबकि इसका ठीक विपरीत जो होता है कि भूमध्य रेखा से सॉरी जब हम ध्रुवों से भूमध्य रेखा की तरफ आते हैं तो जैव विविधता की मात्रा लगातार बढ़ती जाती है और सबसे ज़्यादा जैव विविधता भूमध्य रेखी वन या भूमध्य रेखी जंगलों में पाई जाती है, विषुवत रेखी जंगलों में। आगे बढ़ते हैं हम लोग एक एक करके। अगला जो टॉपिक है वो ये है कि जैव विविधता के प्रकार। तो जैव विविधता के प्रकार देखेंगे, स्थलीय जैव विविधता, दूसरा जलीय जैव विविधता। स्थलीय जैव विविधता के बारे में देखें बहुत सारे हैं, और जलीय जैव विविधता में अगर देखा जाए तो प्रवाल भित्ति, ठीक, कोरल। हम जानते हैं जड़ी बूटियों की रानी किसे कहा जाता है, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये आपके टीटी में पूछा जा चुका है कि जैव विविधता की रानी किसे कहते हैं। तो जो जैव सॉरी जड़ी बूटियों की रानी, जब जड़ी बूटियों की रानी कहा जाता है तुलसी को। तुलसी को क्या कहा जाता है, जड़ी बूटियों की रानी कहा जाता है। इसे आसिगम सैंक्टम भी के नाम से भी जाना जाता है। तो इस प्रकार आज हमने जैव विविधता से जुड़े महत्वपूर्ण और पर्यावरण से जुड़े महत्वपूर्ण जो प्रश्न थे उनके बारे में पढ़ लिया। ये हमारा दूसरा पेज था। इसके लिए आप लोग अगर ऑनलाइन क्लास ज्वाइन करना है उसके लिए आप हमारे दिए गए नंबर पे कॉल करके ऑनलाइन क्लास ज्वाइन कर सकते हैं, जहाँ पे घर बैठे सभी विषयों की क्लासेज आपको ऑनलाइन उपलब्ध हो जाएंगी। साथ ही साथ पीडीएफ फॉर्म में नोट्स आपको मिल जाएंगे, प्रैक्टिस सेट मिल जाएंगे। और यदि आप ऑनलाइन घर पे नोट्स मंगाना चाहते हैं, प्रिंटेड नोट्स, तो इस नंबर पे कॉल करके ले सकते हैं। और टेलीग्राम ऐप इंस्टॉल करेगा, सर्च करेगा दुर्गेश सर बिना स्पेस दिए, हमारे channel E-Learning With Durgesh से जुड़िएगा। Facebook page E-Learning With Durgesh, Instagram पे भी है, जहाँ पे आपको हमारी सभी वीडियोज की नोटिफिकेशन मिल जाएगी। कभी-कभी हम लोग यूट्यूब पे वीडियो डालते हैं लेकिन उसकी नोटिफिकेशन नहीं मिल पाती, तो आपको हमारे टेलीग्राम पे मिल जाएगी। और Facebook page E-Learning With Durgesh पे, जहाँ पे आपको प्रश्नोत्तर की सीरीज सभी कुछ मिल जाएगी। इस साथ आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। इस वीडियो को अपने सभी साथियों को शेयर कर दीजिएगा यदि आपको बेहतर लग रहा हो। इसी के साथ बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।